दोस्तों, आप में से बहुत सारे लोगों को दुख होगा कि आपने हर्षद मेहता को नहीं देखा, लेकिन आपने वेब सीरीज तो देखी है scam 1992। उसमें सब कुछ रियल दिखाया गया है कि किस तरीके से हर्षद मेहता स्टॉक मार्केट को मैनिपुलेट करता था और अपने स्टॉक के प्राइसेस कैसे बढ़ा देता था, और वो लिटरली इंडिया का सबसे अमीर आदमी एक वक्त पर बन चुका था। अंधा पैसा उसके पास में मौजूद था, मतलब ये लगा लो पूरा घर पैसों से भरा रहता था, इस तरीके का वो आदमी था। लेकिन आप लकी हो कि आपने अडानी को तो देखा है, ये तो स्टोरी देख ली अपने टाइम पर कि किस तरीके से हर्षद मेहता ने जो किया था वो अब आज भी हो रहा है। लेकिन इस वक्त में आप देख रहे हो scam 2022। मैं काफ़ी आसान तरीके से आपको समझाने वाला हूँ ये जो अडानी का मामला इस वक्त में चल रहा है। hindenburg ने जो अपनी 106 पेज की रिपोर्ट निकाली है उसमें साफ-साफ बता दिया कि भैया scam 1992 रिपीट हो रहा है और इसका टेलीकास्ट अडानी जी कर रहे हैं scam 2022 करके। यहाँ पर सीधे-सीधे शब्दों में उन्होंने बनाया है अपने इन्वेस्टर्स को बेवकूफ़, खुद ही के कंपनी के स्टॉक खुद ही से बाय करके और खुद ही से सेल करके उनकी वैल्यू बढ़ा दी हर्षद मेहता की तरह। इसके बाद में उनके स्टॉक्स क्रैश हो गए और ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टर्स बस अपने शेयर्स बेचकर भागने लग गए कि भैया बचो क्योंकि अब तो क्रैश होने ही वाला है। और इसी के साथ साथ gautam adani जो कि दुनिया के सेकंड रिचेस्ट पर्सन बन चुके थे एक वक्त में, आज वो टॉप 15 के अंदर भी नहीं है। टॉप 15 क्या, अब वो टॉप 20 के अंदर भी आपको नहीं मिलने वाले और आने वाले वक्त में शायद वो टॉप 50 से भी निकल जाए क्योंकि काफ़ी नेगेटिव पब्लिसिटी हो रही है उनकी इस कंपनी की सारी दुनिया के अंदर। यहाँ तक कि उन्होंने एक न्यूज़ चैनल भी बाय कर रखा है जिसके ऊपर अच्छे, अब उनके ओनर की जब पूरी दुनिया के अंदर थू-थू हो रही है
Hindenburg that accused the conglomerate of stock manipulation and an accounting fraud scheme. Hindenburg says Adani's response failed to address the core allegations of its report. Adani Group affiliate companies, including the gas and trans
तो उसको बचाने के लिए किस तरीके से वो कवर अप कर रहे हैं आप बड़े अच्छे तरीके से देख सकते हो एनडीटीवी के ऊपर। और एक तरीके से ये एक कॉमेडी चैनल जैसा बन चुका है जिस तरीके की हरकत यहाँ पर हो रही है आजकल अपने ओनर को बचाने के लिए। ये तो मतलब ऐसा है कि जैसे दूध के गिलास में मक्खी गिर चुकी है और उसको उंगली से दबाया जा रहा है कि भाई बाहर मत निकलियो जब तक कोई देख रहा है। अब यहाँ पर यह समझने की कोशिश करते हैं कि शेयर मार्केट के अंदर इतना बड़ा कारनामा कर कैसे देते हैं इतने बड़े-बड़े लोग। दरअसल मॉरिशस के अंदर आप सौ डॉलर से भी कम में एक कंपनी बना सकते हो और उसके अंदर बिना किसी को बताए 10 बिलियन यूएस डॉलर तक इन्वेस्ट कर सकते हो और कोई पूछने वाला नहीं है कि भाई कहाँ से आया ये पैसा, कौन सा खजाना निकल गया ज़मीन से जो कि आपने डाला है इस कंपनी के अंदर। सो, इसी तरीके की 5 कंपनीज hindenburg को अपनी इन्वेस्टिगेशन के अंदर मॉरिशस में मिली थी जिनकी नेटवर्थ 8 बिलियन यूएस डॉलर थी और उन्होंने अपनी नेटवर्थ का 98% इन्वेस्टमेंट सिर्फ अडानी ग्रुप के अंदर कर रखा था। तो यही एक लफड़े का बाल इनको दिखा और उसके बाद में पाया कि ये कंपनीज सिर्फ नाम की कंपनीज है। जिस तरीके से scam 1992 के अंदर एक कंपनी होती है और उस पर ताला लगा होता है और बस वो चल रही होती है और बिलियंस ऑफ यूएस डॉलर की वो कंपनी होती है, जबकि उसके अंदर एक एम्प्लॉयज़ तक नहीं होता। सो, वैसे तो यही माना जा रहा है कि मॉरिशस के अंदर ये जो पांच कंपनी है ये gautam adani की ही है, लेकिन अपने भाई विनोद अडानी के नाम पर खुलवा रखी है जहां से वो इन्वेस्टमेंट चल रही थी। तो इंडिया के अडानी ग्रुप के अंदर अडानी की ही अनऑफिशियल पांच कंपनीज इन्वेस्टमेंट कर रही थी स्टॉक के प्राइसेस बढ़ाने के लिए। अब ये होता कैसे, वो थोड़ा सा मैं आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ कि मान लो अगर अडानी का शेयर है सौ रुपये का, तो उन्होंने बाहर से इन्वेस्टमेंट करी, बाहर से सौ सौ रुपये के कई लाखों शेयर खरीद लिए। उसके बाद में जब उसकी वैल्यू बढ़ेगी, क्योंकि जब इतनी ज़्यादा वॉल्यूम के अंदर इतने शेयर बाय किए जाएंगे तो लोगों को लगेगा अरे भैया इसकी तो काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट हो रही है, तो इसके शेयर हम बाय करते हैं। तो इस तरीके से इन शेयर्स की वैल्यू बढ़ती है और बढ़ते ही फिर लोग समझते हैं कि भाई बढ़ती चली जाएगी, तो लोग बाय कर लेते हैं और उसके बाद में ये बेच देते हैं। सौ रुपये में बाय किया हुआ शेयर एक सौ बीस रुपये में, तो इनको हो गया बीस रुपये का फ़ायदा। तो इसी तरीके से जब वो शेयर एक सौ दस पे जाता है फिर से बाय कर लेते हैं, एक सौ पैंतीस पे जाकर फिर से उसको सेल आउट कर देते हैं। तो इस तरीके से ये मैनिपुलेशन कर रहे थे अपने स्टॉक की वैल्यू के अंदर। और ख़ास बात यह है कि hindenburg की रिपोर्ट से भी पहले दो हज़ार इक्कीस में ये बात बता दी गई थी कई सारे न्यूज़पेपर के अंदर कि भैया इस तरीके की हरकत चल रही है अडानी ग्रुप के अंदर, लेकिन किसी ने भी इतना ज़्यादा गौर नहीं किया और अब भी खैर नहीं करने वाला, बस कितने ही हाइप उठा लो कुछ भी नहीं होने वाला। लेकिन इस तरीके से तीन सालों के अंदर अडानी ने करीबन आठ सौ उन्नीस परसेंट की ग्रोथ हासिल करी है अपनी कंपनी के अंदर ड्यूरिंग लॉकडाउन। मतलब जब लॉकडाउन चल रहा था, कंपनियां बंद हो रही थी, लोगों के पास में काम नहीं था, ये कंपनी स्काई रॉकेट बनी पड़ी थी और आठ सौ उन्नीस परसेंट ग्रोथ कर गई। अब इसी तरीके की एक और रिपोर्ट आई थी तेईस अगस्त दो हज़ार बाईस को, जिसमें बताया जा रहा था कि अडानी ग्रुप कर्जों के दम पर अपनी कंपनी को चला रहा है। वो एक ओवर लेवरेज कंपनी है जो कि कर्जा लेते हैं, लोन लेते हैं और उसके बाद में अपने बिजनेसेस में अग्रेसिवली डाल देते हैं, जिससे कि थोड़ा सा लगता है कि हाँ भाई ये काम कर रहे हैं, और इस तरीके से ये इन्वेस्टमेंट भी पा जाते हैं अपनी कंपनी के लिए। अब यहीं पर एक और चीज़ के ऊपर आपका मैं ध्यान ले जाना चाहूँगा कि अडानी जी का एक गुजरात में पोर्ट भी है जो कि मुद्रा पोर्ट कहलाता है। दिसंबर दो हज़ार इक्कीस के अंदर इनके पोर्ट के ऊपर करीबन तीन हज़ार किलो हीरोइन पाई गई थी। क्या कुछ हुआ? नहीं हुआ, जिसकी कीमत इंटरनेशनल मार्केट के अंदर इक्कीस हज़ार करोड़ रुपए है। अब ये कोई छोटी सी पुड़िया तो थी नहीं या फिर किसी थैले में हीरोइन लाई गई थी, पूरा इक्कीस हज़ार करोड़ की वर्थ की हीरोइन थी जो कि तीन हज़ार किलो थी, कंटेनर में भरकर आई थी उस पोर्ट के ऊपर। और इतना ज़्यादा हीरोइन किसी भी पोर्ट के ऊपर भेजना तो ऐसा है कि जैसे कि भैया अपना ही पोर्ट है, भेज दो, कोई दिक्कत नहीं है, डरने वाली कोई बात नहीं है। लेकिन ये माल पकड़ा गया और क्या गारंटी है कि इससे पहले नहीं आया होगा इस तरीके का ही माल, क्योंकि जब इस तरीके से इतना हैवी लोड भेजा जा रहा है तो ये समझ लो कि पहले भी इस तरीके के काम छोटी क्वांटिटी में होंगे, फिर बढ़ाई होगी, फिर बढ़ाई होगी, तो इस तरीके से तीन हज़ार किलो तक पहुंच गए। और उसी वक्त में अडानी की ग्रोथ काफ़ी तेज़ी से बढ़ रही थी, मतलब हज़ार करोड़ रुपए वो पर डे की अर्निंग कर रहे थे। सो यहाँ पर hindenburg ने कुछ सवाल पूछे हैं कि भैया ये बताओ कि पांच कंपनीज के अंदर जो मॉरिशस के अंदर आपके भाई के नाम पे है, तो कहाँ से आए आठ बिलियन यूएस डॉलर, कैसे डाले गए इन कंपनीज के अंदर? क्या वहाँ पर तुम्हारा कोई पैसा दबा हुआ था या फिर कोई दादाजी का खजाना निकला है वहाँ से? क्या ये पैसा मनी लॉन्ड्रिंग करके भेजा गया है वहाँ पे? तो कई सारे सवाल हैं जिसके जवाब जिस तरीके से दिए हैं वो आपको बड़े अच्छे तरीके से पता है कि तुम हमको चोर नहीं बल्कि इंडिया को चोर बता रहे हो, क्योंकि हम ही इंडिया हैं। इस तरीके से कुछ जवाब सामने निकल कर आए हैं। तो मतलब देशभक्ति यहाँ पर जाग गई है, सीधा जवाब नहीं दिया गया है।